अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है oblique Projectile। लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले मैं बताती चलूँ कि आप मेरे channel daily dose of education को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करके और वीडियोस को सेलेक्ट करें ताकि आपको नए आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आज का हमारा टॉपिक oblique Projectile पे है। हम इसकी बेसिक इंफॉर्मेशन, सारी डिस्कशन जो है वो अपने प्रीवियस लेक्चर में लेके आ चुके हैं। हमने ग्राफिकली भी इसको देखा, हमने इसके जो है वो वेलोसिटी के दोनों कंपोनेंट्स को, एक्सेलरेशन को, उसके नेगेटिव साइन को हमने थॉरली डिस्कस किया। आज मैंने आपको ये बताना था कि हमने MCQs किस तरह जो है वो डील करने होते हैं oblique Projectile के टॉपिक पे। दूसरा ये कि हमने आ, कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिक्स हैं जो कि MCQs से रिलेटेड हैं जिनको मैंने यहाँ पर डिराइव किया है। तो हमने ये देखा था जो हमारे पास Projectile का पाथ बना था वो कुछ यूँ था। ये अभी आपने प्रीवियस लेक्चर में ये डायग्राम ज़रूर देखी होगी जिसमें हमने एग्जांपल ली थी कि फुटबॉल जो है वो किक्ड हुई है बाय the player और उसने ये ट्रैजेक्टरी जो है वो बनाई है। तो हमें पता है कि वो हाईएस्ट पॉइंट पे जाके वेलोसिटी जो है उसका एक कंपोनेंट जो है वो रह जाता है इस हाईएस्ट पॉइंट पे, जिसकी वजह से ये मिनिमम हो जाती है। और यहाँ पर जो कंपोनेंट रह जाता है वो we x है और वी वाई यहाँ पर आके ज़ीरो हो जाता है। तो हमारे पास इस पॉइंट पे आके जो है वो नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। हमने ये चीज़ भी कल ही डिस्कस कर ली थी कि यहाँ पर वेलोसिटी का हमारे पास जो अमाउंट है वो मिनिमम होगी जबकि वो ज़ीरो नहीं होगी, क्योंकि ज़ीरो इसलिए नहीं होगी क्योंकि इसके पास अभी भी एक कंपोनेंट एक्स कंपोनेंट मौजूद है, वाई कंपोनेंट नहीं है। और इस पॉइंट पे ये भी पूछा जा सकता है कि वेलोसिटी की और एक्सेलरेशन की फिर आपस में एंगल क्या बनेगा एट द हाईएस्ट पॉइंट। तो हाईएस्ट पॉइंट यहाँ पर कीवर्ड है। हमें पता है कि जो वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट है उसकी डायरेक्शन हमारे पास इस तरह है और हमारे पास एक्सेलरेशन जो है वो throughout the trajectory downward है, ये भी हमने कल डिस्कस किया था। तो इनका आपस में जो एंगल बनेगा वो 90 डिग्री का बनेगा। तो ये भी MCQs पूछा जा सकता है आपसे। इस हाईएस्ट पॉइंट से रिलेटेड नंबर ऑफ क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। इसी वजह से आज हमने जो दोबारा लेक्चर oblique Projectile के टॉपिक पे बनाया है वो वेलोसिटी एट हाईएस्ट पॉइंट पे ही डिस्कशन होगी, उसकी स्टार्ट ही यहाँ से होगी। तो हम स्टार्ट करते हैं कि velocity at the highest point जो कि फर्स्ट इंक्रीज़ थी, फिर डिक्रीज़ हुई और उसके बाद दोबारा इंक्रीज़ होगी। तो हमारे पास जो वी एच है, velocity at the highest point, उसकी वैल्यू है V I cos theta. V I cos theta कौन सा जो है वो कंपोनेंट की जो है हमारे पास वैल्यू थी वी आई एक्स की, इनिशियल वेलोसिटी के एक्स कंपोनेंट की, जो कि हम कल डिस्कस कर चुके हैं। तो इसकी वैल्यू हमारे पास क्योंकि एक्स कंपोनेंट रह जाता है तो V I cos theta is the highest velocity.
अगर हम बात करें कि वेलोसिटी एट हाई हमारे पास जो है किसी भी Projectile की वो कितनी होती है, वो डिपेंड करती है उसके एंगल ऑफ प्रोजेक्शन पे कि किस एंगल से उसको प्रोजेक्ट किया गया है, उसकी वेलोसिटी इस एंगल पे डिपेंड करती है। तो हमने एंगल्स को डिस्कस करना है, जो मेन एंगल हमारे 30, 45 और 60 का एंगल है, जिसमें हमने एंगल ऑफ प्रोजेक्शन को देखना है और इन वैल्यूज़ में थीटा की जगह पुट करके हमने देखना है कि velocity at the highest point कितनी डिक्रीज़ होती है, ये तो हमें पता है, लेकिन कितनी रह जाती है ये हमें जो है वो आ, हम थीटा के अंदर एंगल ऑफ प्रोजेक्शन पुट करके ये चीज़ निकालेंगे कि वेलोसिटी बचती कितनी है, बाकी तो डिक्रीज़ हो जाती है। तो एंगल ऑफ प्रोजेक्शन अगर 30 डिग्री हो हमारे पास, तो हमने सिंपली ये वाली इक्वेशन जो है हमारे पास वी एच वाली, उसमें कॉस थर्टी पुट करना है और हमारे पास कॉस थर्टी जो है वो point eight six of the initial velocity की हमारे पास 86% इनिशियल वेलोसिटी से जो वेलोसिटी बची है वो 86% है। अगर एंगल हो 60% का तो जस्ट आपने 30 की जगह 60 कॉस पुट करना है, कॉस 60 वन ओवर टू या पॉइंट फाइव के इक्वल होता है, तो हमारे पास half of the initial velocity बची यानी 50%। तो अगर हम अभी हमने बात की है velocity at the highest point कितनी बचती है, हमने सिंपली उसके एक्स कंपोनेंट की वैल्यू डाल के थीटा की जगह एंगल ऑफ प्रोजेक्शन को पुट करके हमने देखा कि इन कंडीशंस में जो एंगल डिफरेंट हो रहे हैं तो हमारे पास इनिशियल वेलोसिटी से कंपैरिजन में जो वेलोसिटी बच रही है वो भी डिफरेंट आ रही है। अगर हम मोमेंटम के लिहाज से बात करें तो हम मोमेंटम का फार्मूला जनरल जो है P is equal to M V है, तो उसके साथ हमने एच और इस वजह से लगाया क्योंकि हम momentum at the highest point बात कर रहे हैं। एम की जगह हमने एम वी एच की जगह हमने पहले से ड्राइव किया V I cos theta, M V I हमारे पास इनिशियल मोमेंटम था और P H is equal to P I cos theta हमारे पास momentum at the highest point की इक्वेशन है। हमने इक्वेशन मोमेंटम की एट द हाईएस्ट पॉइंट जो है वो ड्राइव कर ली है। अब हमने एंगल ऑफ प्रोजेक्शन देखने हैं। 30 डिग्री का अगर हमने यहाँ पर एंगल देखे तो P I cos theta, cos thirty जो है वो हमारे पास point eight six of the initial momentum यानी 80% जो है वो लेफ्ट होगा, बिल्कुल वही केस। अब यहाँ पर हम 45 डिग्री के एंगल की बात कर लें तो कॉस 45 हमारे पास point seven zero of the initial momentum के इक्वल आएगा जो कि 70% बचता है। अगर हम काइनेटिक एनर्जी की बात करें तो काइनेटिक एनर्जी जो है उसका जनरल फार्मूला लिख कर हम उसका वो वाला फार्मूला डराइव कर सकते हैं जो कि एट द हाईएस्ट पॉइंट होगा। सिंपली हमने हाफ एम वी एच का स्क्वायर है, वी एच यानी velocity at the highest point की वैल्यू का square V I square cos square theta, और उसके बाद हमें पता है half M V I square जो है वो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी और cos square theta as it is आ जाएगा और ये हमारे पास kinetic energy at the highest point है।
इस फॉर्मूले को अगेन उसी तरह ड्राइव करके हमने सिंपली एंगल ऑफ प्रोजेक्शन, जो डिफरेंट एंगल ऑफ प्रोजेक्शन है उनको पुट करना है। जैसे कि यहाँ पर थोड़ा केस डिफरेंट है क्योंकि यहाँ पर कॉस थीटा था, यहाँ पर भी कॉस थीटा था, इस केस में कॉस स्क्वायर थीटा है, तो इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है MCQs में। 30 डिग्री है, अब हमें कॉस जो है 30 का पता है कि वो हमारे पास 0.86 के इक्वल है, लेकिन यहाँ पर थ्री बाय फोर हो जाएगी क्योंकि कॉस स्क्वायर थीटा की बात हो रही है और यहाँ पर 75% जो है वो काइनेटिक एनर्जी जो है वो बचेगी of the initial kinetic energy. 45% होगा तो यहाँ पर तो 0.70 जो है हमारे पास, अ, जो है कॉस 45 की वैल्यू थी, लेकिन कॉस स्क्वायर, अ, 45 की वैल्यू हमारे पास half of the initial kinetic energy आएगी और हाफ यानी 50% जो है हमारे पास काइनेटिक एनर्जी बचेगी। अब हमने जो है वो पैरामीटर्स डिस्कस कर लिए हैं, एक तो वेलोसिटी पे, मोमेंटम पे, काइनेटिक एनर्जी पे। अब हम पोटेंशियल एनर्जी पे फाइंड करके अल्टीमेटली फिर हम एमसीक्यू सॉल्व करेंगे इन्हीं रूल्स को फॉलो करके। अब हम लास्ट जो है वो पैरामीटर की बात कर लेते हैं हाईएस्ट पॉइंट से रिलेटेड कि पोटेंशियल एनर्जी हाईएस्ट पॉइंट पे हम किस तरह उसकी इक्वेशन ड्राइव करेंगे और फिर उसके मुताबिक हम डिफरेंट एंगल ऑफ प्रोजेक्शन को पुट करके वैल्यू में तो हम potential energy at the highest point निकालेंगे। हमने जनरल फार्मूला लिखना है, ये हमारे पास एक ट्रिक है जिसके मुताबिक हम उसकी हाईएस्ट पॉइंट की डेरिवेशन जो है वो डिराइव करते हैं। M G H, M G H जो है उसकी जगह, एच की जगह हमने हाइट जो है उसकी वैल्यू लिखी हुई है, square sine square theta over two g, g g से कैंसिल, तो हमारे पास half M V I square जो कि kinetic energy initial kinetic energy के इक्वल है और sine square theta as it is, तो हमारे पास potential energy at the highest point की इक्वेशन भी डिराइव हो गई। अब हमने 30 का एंगल ऑफ प्रोजेक्शन लिखा तो हमारे पास साइन स्क्वायर 30 जो है वो वन बाय फोर के इक्वल होगा और ये 25% है of the initial kinetic energy. Angle of projection 45 degree का हो गया तो हमारे पास जो 45 साइन स्क्वायर हमारे पास, अ, उसका क्या आता है, half of the initial kinetic energy, तो 50% जो है वो बची हमारे पास of the initial kinetic energy potential energy की value at the highest point. यहाँ पर एच भी आएगा। अब हमने सारे जो है वो at highest point potential energy, momentum, kinetic energy, velocity जो है वो फाइंड कर ली। अब हम MCQs डिस्कस करते हैं कि हमने जो नंबर ऑफ इक्वेशंस डिराइव की हैं उनकी बेस पे MCQs किस तरह हमने सॉल्व करने हैं। A particle is projected at 60 degree to the horizontal with the kinetic energy K. हमारे पास जो है एक पार्टिकल है जिसको प्रोजेक्ट एंगल ऑफ प्रोजेक्शन हमें 60 डिग्री का दिया हुआ है, काइनेटिक एनर्जी उसकी हमारे पास K है, हॉरिजॉन्टल हमारे पास ये काइनेटिक एनर्जी इनिशियल हमें दी हुई है। हमने kinetic energy at the highest point जो है वो फाइंड आउट करनी है। तो आपने जो भी फार्मूला ड्राइव किया था kinetic energy at the highest point का, वो हमारे पास क्या था, Kinetic energy at the highest point is equal to initial kinetic energy cos square theta. ये हमारे पास इक्वेशन हमने ड्राइव की थी जनरल इक्वेशन से काइनेटिक एनर्जी के। हमने सिंपली, हमें पता है कॉस स्क्वायर 60 किसके इक्वल होता है, वन बाय फोर के, तो one by four of the initial kinetic energy जिसको के से रिप्रेजेंट किया यहाँ पर, इसलिए हम के ही सिंपली लिखेंगे, तो के बाय फोर हमारे पास जो है वो काइनेटिक एनर्जी जो है एट द हाईएस्ट पॉइंट है, तो ये हमारे पास इसकी ऑप्शन बीटा है। नेक्स्ट हमारे पास है projectile is projected from origin with initial velocity 100 metre per second such that its velocity at the highest point is 50 metre per second. Angle of projection find करना है। यहाँ पर हमें एंगल ऑफ प्रोजेक्शन दिया गया था, हमने kinetic energy at the highest point find करनी थी। यहाँ पर हमें वेलोसिटी फाइंड करनी है, उसकी हमें इनिशियल वैल्यू और फाइनल वैल्यू यानी at the highest point given है, हमें अब एंगल फाइंड करना है। तो अब हमें पता है वेलोसिटी की बात हो रही है, तो हमने सिंपली उसकी इक्वेशन पुट कर देनी है। वी आई की जगह पर हमने, अब हमने एंगल फाइंड करना है थीटा यानी, तो वी एच हमारे पास 50 है, वी आई हमारे पास 100 है, cos theta as it is 50 by 100 cos theta 0 0 से कैंसिल, 5 वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, वन बाई टू कॉस इनवर्स आ जाएगा इज इक्वल टू थीटा। हमें पता है कि हाफ कॉस इनवर्स जो है वो 60 डिग्री के इक्वल होता है, तो हमारे पास जो है वो थीटा की वैल्यू 60 आ गई। तो ऑप्शन में हमारे पास 60 है, चार्ली ऑप्शन, तो Charlie option is the correct one. तो ये था आज का हमारा टॉपिक। हमने सिर्फ और सिर्फ हमारे ये एक अलग जो है वो लेक्चर इस टॉपिक पे ही दोबारा बनाने का ये था कि हमने यहाँ पर सिर्फ एंगल जो है वो तो हमें गिवन होंगे या पूछे जाएंगे, हमने सिंपल इक्वेशन जो डिराइव की हुई है, ये जो जिनको मैं बॉक्स से रिप्रेजेंट करती हूँ, उन्हीं का यूज़ करना है। मैंने आपको यहाँ पर सिर्फ एग्जांपल देके समझाया था कि अगर एंगल डिफरेंट होंगे तो हमने किस तरह कॉस और साइन की वैल्यू और स्क्वायर की वैल्यू जो डिफरेंट आती हैं उनके मुताबिक इसको सॉल्व करना है, वरना हमने जो MCQs में जो चीज़ यूज़ करनी है वो है डिराइव इक्वेशन, जो कि हमने जनरल इक्वेशन से जो है डिराइव की होती है। तो अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट में ज़रूर पूछें। मैं फिर बताती चलूँ कि आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करके और वीडियोस को सिलेक्ट करें ताकि आपको नए आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।